Best Laptop for Creators के लिए in 2021 में अगर आप Laptop सर्च अड़ कर रहे हो एंड अगर आपको विडियो 50,000 है ये वीडियो में आपके लिए कर रहे हो तो बात करते हैं सीधा Number 4 की बात करते हैं लेकिन Number 4 की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ भी मैं आपको जितने भी Laptop बताऊंगा वो वीडियो एक्टिंग के लिए best होने वाले अगर आपने 4K भी ट्राइक करना है आप कर सकते हो अगर आपने गेमिंग करने है हाई ग्राफिक भी अगर आप गेमिंग करना चाहते हो आप नॉमली ईजली कर सकोगे प्लस भी अगर आपको ऑफिस वर्क के लिए चाहिए स्टूड़नटों पढ़ते हो पढ़ते हो आपके लिए best deal होने वाले अगर आपने आफ लाइन काम करना है जा लगाने अगर आपने online classes लगाने हैं आपके लिए भी बहुत अगड़े होने वाले हैं प्लस अगर आपने ऐसा creator काम करने ऐसा developer काम करना प्रोग्रामिंग करने हैं कोडिंग करने हैं उसके बाद भाई अगर आपने कोई भी हवी software भी यूज करना है आप इजली नॉर्मली कर सकोंगे तो बात करते हैं सीदा नमबर फो की बात करें नमबर फो पर मैंने रखा है MI Notebook Horizon को अगर इस laptop की बात करो सबसे पहले में आपको बता देना चाहता हूं कि इनकी बिल्ड क्वाल्टी प्लस इसका डिजाइन वह बहुत ज्यादा इसको सूट करता है प्लस MI ब्रेंड है प्लस भी अगर आपका कोई काम ऐसा है कि आपको कीबोड पे ज्यादा काम करना पड़ता है आपके लिए बहुत अगड़ा होने वाला है विक्लस आपको ट्रैक आप कर सकते हो विकर्ज आपको ग्राफिक कार की बात करूं आपको MX350 2GB ग्राफिक कार मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते है आपको 10th generation के साथ देखने को मिलगा तो स्पैसिफिकेशन के अकॉर्डिन देखा जाए laptop पूरा loaded देखती को मिल जाता है मैं आपको main specification बता देता हूं आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की बात करूं आपको NVIDIA MX350 2GB देखने को मिल जाता है उप्रेणी देखने की बात करूं आपको 10 hours का बेंटरी बैकप परवाइड कर देता है प्राइस की बात करूं आपको 51,000 के बजट में MI Notebook Horizon देखने को मिल जाता है तो यह option नहीं मिलता, so that's why मैंने इसको number 4 पर रखा, तो आप इस चीज़ को दियान में रखना कि आपको RAM अपग्रेट करने का option नहीं मिलता, जो कि सच में एक मानस मट आ जाता है, तो आप देख लेए अगर आपको यह laptop जो है, वो सही लगता है, आप उसके और जा सकते हो, अगर आपको कोई requirement है कि आपको 8GB RAM minimum बहुत है यार, अगर आपको इतने ही मतलों सही लगती है, तो आप इसके और जा सकते हो, अगर आपको 8GB RAM नहीं सही, आपको कोई काम ऐसा है कि आपको 16GB RAM चाहिए, अगर आपको 32GB RAM चाहिए, तो आपके लिए यह laptop बिलकुल भी नहीं बना, इसलिए तो मैंने इसको number 4 पर रखा, अभी आगे बात करते है number 3 की, number 3 की बात करूं, number 3 पर यार, मैंने रखा Acer Aspire 5 को, सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आपका प्रेट 50,000 से कम है, तो यह laptop आपको 45,000 के बचल में मिल जाता है, 45,000 के बचल में आप आपको specification पूरे loaded मिल जाते हैं, बहुत अगड़े specification हैं, मैं आपको बताते हूँ, सीधी बात करते हैं, हम specification की, तो यह display की बातों को 40-inch Full HD Plus display मिल जादी, जो की IPS panel display, processor की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता, storage की बात करूं, आपको 8GB RAM मिल जाते है, expandable आपको 512GB SSD देखने को मिल जा अगर आप data अगरा जल्दी transfer करना जाते हो, तो आपके लिए बहुत benefit करेगी, as comparison किया जाए, HDD के साथ, HDD की speed बहुत slow होती है, ठीक है, अगर आप 2GB या 3GB की file transfer करते हो, तो उसको यार, आदा गंटा, 40 मिन ऐसे लगते हैं, लेकिन SSD में आपको यह चीज़ नहीं देखने को मिलेगी, जो की सच में SSD ही लेनी चाहिए, अगर आप data अगरा ज्यादा transfer करते हो, ग्राफिक आड़ की बात करूँ, आपको नवीड है, G4 MX350 देखने को मिलेगा, उपरेडी सेस्नों की बातों को विंटो 10 मिल जाते है, आप बैंटरी लाइफ की बात करूँ, आपको 8 hours का ब बहुत ज्यादा सही है, आपको 45 hours के बजिट से लेके 50,000 के बजिट तक ये laptop देखने को मिल जाता है, तो अगर आपने office बर के लिए चाहिए, student हो, पढ़ते हो, पढ़ाते हो, अगर programming करने है, coding करने है, कोई heavy software यूज़ करना है, video editing करना चाहते हो, या gaming करना चाहते हो, आप इस पे कर सकते है, आपको 2GB graphic card मिल जाता है, 8GB RAM मिल जाते है, जिसको आप upgrade कर जाते हो, 16GB तक, अगर आपने video editing करना है, तो भई, मैं आपको recommend करना जाता हूँ, आपने 16GB RAM के minimum चल जाना है, उसको upgrade कर लेना, आपके लिए ही benefit होने वाला, अगर आप कुछ भी पूछने जाते comment section में comment कर सकते है, जो मैं जोजे Instagram पर मैं से ही कर सकते है, यार मैंने link वगारा description box में दिया हूँ है, अभी आगे बात करते है number 2 की, तो अभी बात करते है number 2 की, लेकिन मैं आपको कहा देना जाता हूँ, number 2 and number 1 को, दोनों को मैंने combine कर दिया, विकस दोनों ही laptop, जो वो Acer की आ gaming design नहीं चाहिए, तो Acer Aspire 7 आपके लिए perfect deal हो सकता है, बट अगर आपको gaming design चाहिए, अगर आपको gaming design से matter कुछ भी नहीं करता है, आपको specification loaded चाहिए, कि अगर आपने कोई heavy software यूज़ करना है, gaming करना है, video editing करना है, आपके लिए best होने वाला, Acer Nitro 5, sorry, पहले मैं कल तो बोन अब ही बात करते है, दोनों के main specification की थोड़ा से deeply बात कर लेते हैं, तो यह display की बातों को 15.6 inch full HD plus display मिल जाती है, जो की 16 refresh rate के साथ आती, तो 16 refresh rate यार average display होती है, इतना तगड़ा भी नहीं कह सकता है, इतना इसको गलत भी नहीं कह सकता है, इस तीज को आप द्यान में रखना, अब processor की बातों को i5 19 generation के साथ मिलता है, storage की बात करूँ, आपको 8GB RAM मिल जाती है, अपर grade आप कर सकतो 32GB प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती, graphic card की बातों को GTX 1650 4GB मिल जाता है, उप्रेणी सेस्टर की बातों को window 10 मिल जाती, प्लस आपको fingerprint वगार भी देखने को मिलेग तो यहर अब भी बात करते हैं, इस निट्रो फार्ग की तो display की बातों को 15.6 inch full HD प्लस IPS पैनल display मिल जाती है, जो की 16 refresh rate के साथ आती है, आप वर सासर की बात करूँ, इसमें भी आपको AMD Ryzen 5 देखने को मिलेगा, 3500HS के साथ है, storage की बातों को 8GB RAM मिल जाती है, प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती, ग्राफिक कार की बातों को GTX 1,6504GB मिल जाती है, अप बैंटरी की बात करूँ, आपको 6 hours का बैंटरी बैकप पर वाइड कर देता है, प्राइस की बात करूँ, आपको 57,000 के बज़र में इस से निट्रो फार्ग देखने को मिल जाती है, तो यहर में इन स्पैसिफिकेशन मैंने आपको दोनों ही लैपटाप के बता दिये, मुझे पता है, मैंने जो आपको लैपटाप बताएं, उनका प्राइस जो है, वो 50,000 से अपपर चला जाता है, तो यहर अगर आप एक्स्टा पी कर सकते हो, तो आप एक्स्टा थोड़ा सा भी पी कर हो सकता है, इस प्राइज रेंज में इस सर बहुत तगड़ा है, अगर आपका प्राइज रेंज में एस सर लैपटाप बहुत जादा तगड़े हैं, तो यहर अभी मैंने आपको टॉप वो लैपटाप बता दिया, जो कि आपके लिए पोफ़ाइड डील हो सकता है, अगर आप कोई भी हैवी साफ्टाप यूज करना जाते हो, पढ़ते हो, पढ़ाते हो, आफिस बार के लिए चाहिए, प्रोग्रामिंग करना है, कोडिंग करना है, जा अगर आपने as a creator काम करना है, as a developer काम करना है, जा कोई भी loaded file पर काम करना, आप सभी के लिए, जो मैंने आपक प्रिक्टिन ब्रॉक्स में देखने को मिल जागा उसको चाहँ कोलना, मिलते हैं नाक्स्ट वीडियो में ने वीडियो साथ, तेंक्यू